Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi की तरफ से विषय गणित कार्यपत्रक नंबर तीस, तिथि इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के लिए कक्षा छः की ये कार्यपत्रक है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक या अध्यापिका का नाम लिखेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे प्रायोगिक ज्यामिति एक कोण का समद्विभाजक। तो इसके लिए पहले हम एक क्रियाकलाप करके देखते हैं। एक कागज़ पर कोण एंगल ए ओ बी खींचिए। आप इसको इस तरीके से कागज़ पे एंगल ए ओ बी एक कोण खींचना है, ठीक है। आप डी की मदद, जो प्रोटेक्टर होता है प्रोट्रैक्टर, उसकी मदद से भी आप खींच सकते हैं। इस कागज़ को इस प्रकार मोड़िए कि मोड़ का निशान ओ से होकर जाए, ओ ए और ओ बी परस्पर समपाती हो जाए। और आपको इस कागज़ को जब आपने ये खींच लिया तो इस तरीके से मोड़ना है कि इसका जो मोड़ का निशान है वो ओ से होकर जाए, यानी कि जो मोड़ है वो इस तरीके से होकर जाए। और इस, इस तरीके से मोड़ेंगे तो जो ओ ए और ओ बी जो हैं वो क्या हो जाएंगी, समपाती हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी। ओ सी मोड़ को का निशान है जो कागज़ को खोलने पर प्राप्त होगा। और ओ सी जब आप कागज़ को खोलोगे तो ओ सी जो है उस मोड़ का निशान, जैसे आपने ये मोड़ा था ना ये एंगल, तो उसका निशान हो जाएगा। तो इस प्रकार ओ सी कोण एंगल ए ओ बी की समद्विभाजक है। तो इसलिए ओ सी क्या हो जाएगी, इस कोण ए ओ बी की समद्विभाजक, यानी कि इसको बराबर भागों में इसने बांट दिया है। और इसी वजह से जो ये एंगल ए ओ सी जो है, ये वाला एंगल, ये किसके बराबर हो जाएगा, एंगल सी ओ बी के बराबर, ठीक है। अब आगे देखते हैं एक कोण का समद्विभाजक खींचना। अब अगर हमें एक कोण का समद्विभाजक खींचना हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहला चरण होगा हमारे पास कोण एंगल डी ए का समद्विभाजक खींचना है। मान लीजिए ये कोण आपने बनाया हुआ है तो इसका आपको समद्विभाजक खींचना है। तो प्रकार में कोई भी दूरी भरकर ए को केंद्र मानकर बी से सी तक चाप खींचिए। आप क्या करेंगे, प्रकार में कोई भी दूरी आपने ले ली और इसको ए को केंद्र मानकर आपने ये केंद्र माना ए को और फिर बी से लेकर सी तक एक चाप लगाई। अब दूसरे चरण में क्या करेंगे आप, चरण दो में बी को केंद्र मानकर बी सी के आधे से अधिक की दूरी का प्रकार खोलकर कोण एंगल डी ए के अंदर वाले भाग में लगाइए। अब क्या करेंगे आप, जो ये था बी को, इसको केंद्र मानेंगे अब बी को, ठीक है, और बी सी का आधे से जो ज़्यादा होगी दूरी, इतना प्रकार खोलकर आप इसको केंद्र मानकर एक चाप यहाँ लगाएंगे डी ए के अंदर वाले भाग में, ठीक है। अब इसके बाद चरण तीन क्या रहेगा, प्रकार में भरी उतनी ही दूरी से सी को केंद्र मानकर एक और चाप लगाइए जो पहले चाप को बिंदु एफ पर काटता है। अब जितनी दूरी आपने बी को केंद्र मानकर यहाँ तक ली थी, इतनी ही दूरी का प्रकार खोलकर आप अब आपको सी को केंद्र मानकर जहाँ आपने पहले चाप लगाई थी उसी जगह पे एक चाप और लगानी है जो कि उस पहली चाप को एफ बिंदु पर काटेगी।
अब क्या करना है आपको, ए को एफ से मिलाते हुए आगे बढ़ा दीजिए। अब इस ए को और एफ को आगे मिलाते हुए आगे बढ़ा देना है आपको। तो ए एफ कोण एंगल डी ए का समद्विभाजक है। तो जो ये ए एफ आएगा आपके पास, ये इस कोण एंगल डी ए ई का समद्विभाजक है। इसने इस एंगल को दो भागों में, बराबर भागों में बांट दिया है। अब आगे देखते हैं, आओ करें, ये हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं तो हम इनको सॉल्व करते हैं। पहला क्या है, कोण एंगल ए बी सी साठ डिग्री बनाइए और उसका समद्विभाजक कीजिए। तो बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने अभी करके देखा है इसी तरीके से हम करेंगे। पहला चरण क्या रहेगा, कोण एंगल ए बी सी का समद्विभाजक खींचना। तो आपको उसके लिए पहले क्या करना पड़ेगा, साठ डिग्री का आप एंगल ए बी सी इस तरीके से बनाएंगे। तो आपका जो डी होता है या प्रोटेक्टर होता है उसका इस्तेमाल करके आप साठ डिग्री का एंगल ऐसे बना लेंगे, ठीक है। प्रकार में कोई भी दूरी भरकर, अब क्या करेंगे आप, प्रकार में कोई भी दूरी भरेंगे और बी को केंद्र मानकर ए से सी तक की चाप खींचनी है। तो ए से सी तक की आपको, सॉरी ये ए से सी तक की चाप नहीं होगा, ये होगा यहाँ पर डी से ई तक की चाप खींचनी है आपको। ये डी से ई तक की चाप खींचनी है, तो इसको ए और सी की जगह डी ई कर लेना, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, चरण दो, डी को केंद्र मानकर डी ई के आधे से अधिक की दूरी का प्रकार खोलकर कोण एंगल ए बी सी के अंदर वाले भाग में लगाइए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस डी को आप केंद्र मानेंगे, ठीक है, और अब डी ई के आधे से ज़्यादा भाग का प्रकार खोलकर एक चाप आप अंदर की तरफ ऐसे लगा देंगे, ठीक है। अब तीसरे चरण में फिर क्या होगा, आप प्रकार से भरी उतनी ही दूरी से ई को केंद्र मानकर एक और चाप लगाई जो पहले चाप को बिंदु एफ पर काटता है। अब जैसे आपने डी को केंद्र मानकर और इतनी खोली हुई थी मान लीजिए, तो अब ई को केंद्र मानकर इतनी जितना आपने पहले डी से ई, ई ये यहाँ से यहाँ तक खोली हुई थी तो इतनी ही खोली रखनी है आपको प्रकार जो है अपना। और अब इस ई को केंद्र मानकर जो पहले चाप आपने लगाई थी उसी की तरह अब ये दूसरी चाप लगाएंगे जो ये इसको बिंदु एफ पर काटेगी। अब बी को एफ से मिलाते हुए आगे बढ़ा दीजिए और फिर क्या करेंगे आप, इस बी को एफ से मिलाएंगे और इसको आगे बढ़ा देंगे इस तरीके से। बी एफ कोण एंगल ए बी सी का समद्विभाजक है, तो इससे आपका जो ये बी एफ होगा ये आपका इस एंगल का, इस वाले एंगल का समद्विभाजक है। ये इस, इस एंगल को इस और इस दो बराबर भागों में बांटेगा। तो ये हो जाएगा आपका दूसरा प्रश्न, ठीक है। अब तीसरा वाला देखते हैं, कोण एंगल पी क्यू आर पर 120 डिग्री बनाइए और उसका समद्विभाजक कीजिए। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, डी लेंगे और उससे अपनी कॉपी में 120 डिग्री का एंगल जो है वो बनाएंगे। आपको डी से ड्रॉ करना है, ये जो एंगल हम ड्रॉ करते हैं ना, तो सबसे पहले ये 120 डिग्री का आपको एंगल ऐसे ड्रॉ करना है। उसके बाद पहला चरण आपका क्या हो जाएगा, कोण एंगल पी क्यू आर का समद्विभाजक खींचना। हमें पी क्यू आर का समद्विभाजक खींचना है ना, तो प्रकार में क्या करेंगे, कोई भी दूरी भरकर, प्रकार में कोई भी दूरी भरेंगे। अब क्यू को केंद्र मानकर ए से बी तक चाप खींचिए और ए से बी तक की हमने एक चाप खींच दी। अब क्या करना है, चरण दो क्या रहेगा हमारे पास? बी को केंद्र मानकर ए बी के आधे से अधिक की दूरी का प्रकार खोलकर कोण एंगल पी क्यू आर के अंदर वाले भाग में लगाइए। अब आप क्या करेंगे, बी को केंद्र मानेंगे और जो प्रकार है अब वो इसकी ए बी की आधे से ज़्यादा दूरी का खोलकर, मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक का खोलकर, और फिर ये अंदर वाले भाग में हमने एक ये चाप लगा दी, ठीक है। अब चरण तीन क्या रहेगा, प्रकार में भरी उतनी दूरी से ए को केंद्र मानकर एक और चाप लगाइए जो पहले चाप को बिंदु एफ पर काटता है। अब आप क्या करेंगे, जितना आपने यहाँ प्रकार खोला था बी को केंद्र मानकर यहाँ पर, ठीक है, तो उसी तरीके से आप क्या करेंगे, जैसे ये मान लीजिए आपने ये बी को केंद्र मानकर यहाँ पर आधे से ज़्यादा खोला था ना, तो इतना ही खोल के रखना आपको प्रकार। और अब ए को केंद्र मानकर जो पहले चाप मान लीजिए आपने ये लगाई थी, तो अब उसी के ऊपर आप एक और चाप लगाएंगे, तो ये आपस में एक दूसरे को एफ पॉइंट पर काटेंगे। अब क्यू को एफ से मिलाते हुए आगे बढ़ा दीजिए और फिर आपको क्या करना है, ये जो क्यू को एफ से मिलाएंगे और इसको आगे बढ़ा देंगे। अब क्यू एफ क्या हो जाएगा, क्यू एफ होगा कोण एंगल पी क्यू आर का समद्विभाजक। तो ये जो क्यू एफ होगा ये आपके इस कोण का समद्विभाजक, मतलब इसको और इसको आधे बराबर भागों में ये बांट देगा। तो आशा है आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी। अगर आपको ये वर्कशीट समझ में आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।